Good morning to all of students. आज हम अपना जो चैप्टर चल रहा है Electricity चैप्टर नंबर 12, उसका पार्ट 3 हम देखने जा रहे हैं। तो वीडियो पूरा देखिएगा, ज़्यादा इंफॉर्मेशन है, लिखने का काम कम है, एंड तक समझना है सब चीज़ों को। जैसा कि मैंने पहले ही आपको बता रखा है कि ये चीज़ें आपको ट्वेल्थ क्लास के अंदर काम आएंगी, हर एक टॉपिक इंपॉर्टेंट है। चलिए शुरुआत करते हैं नेक्स्ट टॉपिक। आज हम Electric Potential के बारे में पढ़ेंगे, कल हम पोटेंशियल डिफरेंस के बारे में हम पढ़ेंगे। देखिए मैंने पहले ही आपको बता दिया है, क्लास के अंदर भी बताया कि ये जो बेसिक आप पढ़ेंगे ये प्लस टू में आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। तो वीडियो को स्किप नहीं करना है, अच्छे से समझना है। अगर आपको प्लस टू क्लास में ज़्यादा मार्क्स चाहिए तो, और टेंथ में तो आएंगे ही आएंगे अगर आप वीडियो को अच्छे से देखेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं कि Electric Potential क्या है। पहले डेफिनेशन ही समझा देता हूं मैं आपको। Clear? Electric Potential is defined as the work done, ये वर्क डन है पर यूनिट चार्ज, ठीक है, in bringing the charge from कहां से, इनफाइनाइट से लेके आने के लिए टू the point, किसी पर्टिकुलर Point पे, जैसे यहां पे हमने कह दिया फिगर के अंदर Point P पर लाने के लिए, against the electrostatic force of charge Q, ये जो चार्ज Q है इसके इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के अगेंस्ट। क्लियर? रिपीट करता हूं कि Electric Potential एक ऐसी फिजिकल क्वांटिटी है जो क्या रिप्रेजेंट करती है, किसी चार्ज को इनफाइनाइट से किसी पर्टिकुलर Point पे लेके आना है तो जो पहले से प्रेजेंट चार्ज है उसके इलेक्ट्रिक फील्ड के अगेंस्ट जो काम करना पड़ेगा उसी को हम कहेंगे Electric Potential। Clear? Definition note कर लीजिएगा। और यूनिट पूछ ली जाए Electric Potential की यूनिट क्या है, तो वोल्ट, we से रिप्रेजेंट की जाती है।
क्लियर? Electric Potential और पोटेंशियल डिफरेंस दोनों की यूनिट सेम है, दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है। क्लियर? वो डिफरेंस पहले आप ये वीडियो देखिएगा, कल पोटेंशियल डिफरेंस का आप देखेंगे तो डिफरेंस क्लियर हो जाएगा आपका। हालांकि इस वीडियो के अंदर थोड़ा सा पोटेंशियल डिफरेंस के बारे में बताया गया है, ठीक है। सिर्फ ये जो Point है इसका आपको ध्यान रखना है कि एक जो Point होगा हमें इन्फिनिटिव लेना है और दूसरा Point होगा नॉन, कि कहां पे हम उस चार्ज को लेके आना चाह रहे हैं पहले से प्रेजेंट चार्ज के इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के अगेंस्ट। देखो पहले मैं आपको सिंपल एक एग्जांपल से समझाऊंगा, उसके बाद में हम ये फील्ड की बात करेंगे। डेली लाइफ के बेसिस पे एग्जांपल की हम बात करते हैं। जैसे मान लीजिए ये कोई नहर है और इसमें जो पानी है इस डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है। ये पानी जो है इस डायरेक्शन में हमने मान लिया इस डायरेक्शन में पानी फ्लो कर रहा है, ठीक है, और आप भी इसके अंदर तैर रहे हैं। क्लियर? ये कोई नहर है, इसके अंदर पानी जो है इस डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है, आप इसके अंदर तैर रहे हैं। अब जैसे मान लीजिए आप इस पानी के बहाव के साथ-साथ कहां चले गए, इस पानी के बहाव के साथ-साथ आप मान लीजिए आगे बढ़ते हुए इस डायरेक्शन में, ठीक है, इस डायरेक्शन में आगे बढ़ते हुए आप इस पानी के बहाव के साथ-साथ पहले आप मान लीजिए इस Point पे थे और अब जो है काफी दूर चले गए। कहां पे चले गए? इनफाइनाइट पे चले गए। समझ में आया? इस Point पे थे, मान लीजिए इस Point पे आपने छलांग लगाई थी इस नहर के अंदर और आप इस पानी के बहाव की वजह से एक किसी दूसरे Point पे चले गए और वो Point हमें मालूम नहीं कहाँ है, तो हमने मान लिया बहुत दूर चले गए, आप इनफाइनाइट Point पे चले गए पानी के बहाव के साथ साथ, ठीक है। और पानी किस डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है? इस डायरेक्शन में। चलिए अब इंपॉर्टेंट Point समझते हैं। अब मान लीजिए अब आप इनफाइनाइट पे पहुंच गए, ये वो Point है जहां पे इनफाइनाइट है, समझ लिया, मान लिया हमने कि ये यहां पे एक Point है इनफाइनाइट, ठीक है, ये Point मान लिया इनफाइनाइट। और अब आपको वापस अपना ओरिजिनल Point, ये पी Point था, ठीक है, जहां पे आपने छलांग लगाई थी, तो अब आपको वापस आना है कहां से? इस इनफाइनाइट Point से वापस आना है पी Point पे। तो बताइए क्या आपको इस पानी के बहाव के अगेंस्ट कुछ वर्क डन करना पड़ेगा, एक्स्ट्रा ताकत लगानी पड़ेगी? पड़ेगी ना, ठीक है।
तो इस Point से, इनफाइनाइट से आपको वापस अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे आना है। आपको एक्स्ट्रा एनर्जी चाहिए, आपको एक्स्ट्रा वर्क डन करना पड़ेगा इस पानी के बहाव के अगेंस्ट, क्योंकि पानी तो इस डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है और आप इस डायरेक्शन में आगे बढ़ना चाहते हैं, तो हमें जाहिर सी बात है ज्यादा ताकत लगानी पड़ेगी, क्योंकि पहले तो आपको ज्यादा ताकत लगानी नहीं पड़ी थी जब आप इस डायरेक्शन में गए थे, पानी के बहाव के साथ गए थे आप। लेकिन जब आप वापस आना चाहते हैं तो आपको एक्स्ट्रा वर्क डन करना पड़ेगा। किसके अगेंस्ट करना पड़ेगा? इस पानी के बहाव के अगेंस्ट करना पड़ेगा। ठीक है, इसी को हम कहते हैं Electric Potential, कि आपने वर्क डन किया इनफाइनाइट से इस Point P तक आने में। क्लियर? अब यहां पे जो हम समझेंगे वो हम क्या समझेंगे कि यहां पे अब अपने आप की बजाय आप एक छोटा सा चार्ज मान लीजिए, आप नहीं है, आप क्या है, अब एक छोटा सा टेस्ट चार्ज है क्यू नोट, और जो आगे बढ़ रहा है अब बड़े से चार्ज के इलेक्ट्रिक फील्ड के अगेंस्ट आगे बढ़ रहा है। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट Point है। आप अपने आप को क्या मान लीजिए, आप बिल्कुल एक छोटे से चार्ज हैं और आप आगे बढ़ रहे हैं किसके खिलाफ? बड़े से चार्ज के इलेक्ट्रिक फील्ड के खिलाफ, अगेंस्ट। ठीक है, तो नीचे फिगर में मैं आपको दिखाता हूं और समझने की कोशिश कीजिएगा। ये देखिए फिगर, ये यहां पे सेंटर में कोई बड़ा सा चार्ज आपको प्लस क्यू आपको दिखाई दे रहा है। हर एक चार्ज का बड़ा चार्ज होगा, कोई Point चार्ज होगा, उसका चारों ओर अपना एक इलेक्ट्रिक फील्ड होगा। ठीक है, इस एरिया में किसको वो अंदर देना चाहता है, किसको वो बाहर निकालना चाहता है, वो उसकी मर्जी है, वो आप ज्यादा डिटेल में प्लस टू क्लास में पढ़ेंगे। अभी इतना याद रखना है कि ये एक पॉजिटिव चार्ज है, इसका अपना चारों ओर एक इलेक्ट्रिक फील्ड रहेगा। ठीक है, तो पहले देखिए क्या था कि ये जो छोटा सा टेस्ट चार्ज आपको दिखाई दे रहा प्लस क्यू, ये पहले इस Point P पे ही था। ठीक है, इसको क्या किया, इस चार्ज ने, प्लस क्यू वाले चार्ज के इलेक्ट्रिक फील्ड ने इसको बाहर निकाल दिया। क्यों? क्योंकि इस पे प्लस क्यू चार्ज है और इस पे प्लस क्यू चार्ज है, याद रखिएगा सेम चार्ज एक दूसरे को रिपेल करते हैं, अभी इतना याद रखिएगा। क्लियर? और कहां तक भेज दिया, मान लीजिए ये जो Point P से इनफाइनाइट Point पे ये चार्ज मूव होकर के आ गया, जैसा कि फिगर में आपको दिखाई दे रहा है। अब हम क्या चाहते हैं, इस चार्ज को, इस टेस्ट चार्ज को वापस इसकी ओरिजिनल पोजीशन P पे लेके जाना चाहते हैं, लेकिन रास्ते में क्या देखने को मिल रहा है, जो पहले से ही प्रेजेंट बड़ा चार्ज है उसका इलेक्ट्रिक फील्ड। तो यहां पे देखिए ये तो प्लस क्यू है, छोटा चार्ज, इस पे चार्ज पॉजिटिव है और ये भी चार्ज पॉजिटिव है, तो पॉजिटिव पॉजिटिव तो रिपेल करेंगे, रिपेल करेंगे तो हमें इसको आगे बढ़ाना है तो इसको और ज्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी, हमें वर्क डन करना पड़ेगा, इस चार्ज को वर्क डन करना पड़ेगा आगे बढ़ने के लिए। आप ये कह सकते हैं भी आप इस चार्ज को एनर्जी देंगे तो ये चार्ज वर्क डन करेगा आगे बढ़ने के लिए। आ गई ना बात वही नहर के अंदर फॉलो करने वाली, यानी कि इसको जो है इस छोटे से चार्ज को, इस छोटे से चार्ज को बड़े वाले चार्ज के इलेक्ट्रिक फील्ड के अगेंस्ट अगर मूव करना है, बड़े वाले चार्ज के अगेंस्ट मूव करना है, बड़े वाले चार्ज के इलेक्ट्रिक फील्ड के अगेंस्ट अगर मूव करना है तो इसे ऑपोजिट डायरेक्शन में, यानी कि इस डायरेक्शन में वर्क डन करना पड़ेगा। ठीक है, कहां से? इनफाइनाइट से अपने ओरिजिनल Point पे आने के लिए। ध्यान रखिएगा यही Point इंपॉर्टेंट है। Electric Potential में Point रहेगा इनफाइनाइट से आएगा और पर्टिकुलर Point पे जाएगा। क्लियर? तो उम्मीद है इतना आपको समझ में आ गया होगा। यहां पे एक और फिगर आपको दिखाई गई है, उस फिगर से और ज्यादा आप समझने की कोशिश कीजिएगा। इस फिगर में हमने तीन अलग-अलग पॉइंट्स लिए हैं और उनके नाम रख दिए हैं। ये Point है बी, क्लियर, ये है ए, और ये जो नेक्स्ट Point है ये है इनफाइनाइट। ये है, थोड़ा सा फिगर को हम नीचे कर लेते हैं एक बार, हाँ, तो ये इनफाइनाइट है, ये ए है और ये बी है। अब देखिए, अब आपकी मर्जी, आप यहां पे मान लीजिए वो छोटा चार्ज है क्यू, ठीक है, इसको आप Point बी पे लेके आना चाहते हैं, Point ए पे लेके आना चाहते हैं, कहां पे लेके आना चाहते हैं, और साथ में मान लिया कि बी Point पे बड़ा सा चार्ज है कोई प्लस क्यू वन, और ऐसे ही इस ए Point पे मान लीजिए कोई बड़ा सा चार्ज है प्लस क्यू टू हमने मान लिया है। तो अब देखिए क्या हम करेंगे, ठीक है, दिमाग में एज्यूम कीजिएगा पहले।
कि जो आपके पास में पहले देखिए क्या लिखा हुआ, work done to bring charge from infinite to point A is electric potential at A. Clear? जब हम इनफाइनाइट से ए पॉइंट पे उस छोटे से चार्ज को लेके आएंगे, इस ए पॉइंट पे जो बड़ा सा चार्ज था plus Q one, Q one कहो या क्यू टू कहो, जो भी आपको मानना है, ठीक है, इस क्यू वन के अगेंस्ट हम लेके आएंगे तो हम क्या कहेंगे, इस पॉइंट ए पे, ठीक है, इस चार्ज का आप कह सकते हैं Electric Potential. ठीक है, समझना दोबारा से कि आप ये बड़ा सा कोई चार्ज Q1 है यहां पे मान लीजिए, ठीक है, और इस पॉइंट ए पे आप जो है यहां पे इस छोटे से चार्ज को प्लस क्यू को आप लेके आना चाहते हैं, ठीक है, तो इस चार्ज का इस पॉइंट ए पे जो होगा वो होगा Electric Potential at A. तो कैसे डिफाइन करेंगे, work done to bring charge from infinite to a point A, और ये पॉइंट ए क्या है, मान लीजिए ये पहले से ही इसकी लोकेशन थी, क्लियर, छोटे से चार्ज की, ठीक है, तो यहां पे आप इस टेस्ट चार्ज को लेके आना चाहते हैं इस वाले चार्ज के इलेक्ट्रिक फील्ड के अगेंस्ट, ठीक है, तो इस वाले चार्ज की वजह से इस पॉइंट पे लेके आना चाहते हैं टेस्ट चार्ज को, तो इसकी वजह से होगा Electric Potential at point A, ठीक है, कि कितना इस टेस्ट चार्ज ने वर्क डन करना पड़ा इस पॉइंट ए पे आने के लिए इस चार्ज Q1 के इलेक्ट्रिक फील्ड के अगेंस्ट, बस इतना आपको याद रखना, ठीक है। ऐसे ही मान लीजिए अब दूसरा, अगर मान लीजिए ये कोई दूसरा बड़ा सा चार्ज है Q2 और ये पॉइंट B है, इसी से रिलेटेड है। अब आप क्या चाहते हैं कि इस छोटे से चार्ज को प्लस क्यू को B point पे लेके आना चाहते हैं, और ये जो B point है कहाँ है, इस वाले इलेक्ट्रिक फील्ड की रेंज में है, किस वाले की, Q2 की रेंज में है, तो इसके अगेंस्ट काम करना पड़ेगा इस B point पे आने के लिए। तो यही तो लिखा हुआ है, work done to bring charge from infinite to point B is Electric Potential at B, यानी कि ये जो दूसरे वाला चार्ज है इसकी वजह से पॉइंट बी का जो पोटेंशियल होगा, ठीक है, उसको हम कहेंगे Electric Potential of point B. काम क्या कर रहे हैं आप, छोटे चार्ज को Q2 के इलेक्ट्रिक फील्ड के अगेंस्ट Point B पे लेके आ रहे हैं, तो जितना काम करना पड़ा वो काम किसके बराबर होगा, इस दूसरे चार्ज के Electric Potential के बराबर होगा। जैसे कि पहले वाले केस में प्लस क्यू वन की वजह से आपने देखा कि प्लस क्यू वन की वजह से इस Point A का आप कह सकते हैं Electric Potential होगा कि इतना काम उसको करना पड़ेगा। चलिए अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज पोटेंशियल डिफरेंस, जिसके बारे में कल हम बात करेंगे। पहले थोड़ा सा इंट्रोडक्शन मैं आपको बता देता हूं आज के लिए कि अगर मान लीजिए अब जैसे यहां पे ये तो Q1 था बड़ा चार्ज, यहां पे मान लीजिए ये Q2 था बड़ा चार्ज, A point पे और B point पे, ठीक है, जो इन दोनों के इलेक्ट्रिक फोर्स की जो ताकत होगी वो क्या होगी, अलग-अलग होगी, क्योंकि ये चार्ज कुछ अलग वैल्यू का है, ये चार्ज कुछ अलग वैल्यू का है, ठीक है। तो अब यहां पे इनफाइनाइट नहीं है, इसको भूल जाइए, अब ये इनफाइनाइट है, इसको थोड़ी देर के लिए भूल जाइए, ठीक है। अब आप क्या चाहते हैं, अब आप चाहते हैं वर्क डन कितना करना पड़ेगा अगर आपको मूव करना है चार्ज को, ठीक है। अब मान लीजिए चार्ज कहाँ है, इनफाइनाइट पे नहीं है तो कहाँ पे है, ए पे है, लिखा हुआ ना work done to move charge from, ये चेंज नहीं है, ध्यान रखिएगा चार्ज है, कहां से, फ्रॉम ए, ए Point से बी Point पे लेके जाना है, किसको, उस छोटे से चार्ज को, ठीक है। और उसी को जो वर्क डन करना पड़ेगा ए Point से बी Point तक लेके जाने में उस चार्ज को, ठीक है। देखिए यहां पे पहले से ही तो Q2 present था, उसके इलेक्ट्रिक फील्ड के अगेंस्ट काम करना पड़ा ना, तो उसी को तो हम कहेंगे इन दोनों के Point के बीच का जो डिफरेंस होगा उसको हम कहेंगे potential difference between A and B. भाई इस Point से, ए Point से बी Point तक ले जाने में हमें कितना ज्यादा वर्क डन करना पड़ा, तो वो कहलाएगा इन दोनों के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस। ज्यादा डिटेल में आपको कल समझ में आ जाएगा, गारंटी इस चीज की, क्लियर। सिर्फ आपको अभी इतना ध्यान रखना है कि जब खाली Electric Potential पूछा जाए तो आप उस छोटे चार्ज को कहां से लेके आएंगे, इनफाइनाइट से किसी particular point A B P, कोई भी आप एक Point ले लीजिएगा, उस पर्टिकुलर Point पे लेके आएंगे, ठीक है। लेकिन जब पोटेंशियल डिफरेंस की बात की जाएगी तो वो दोनों Point आपको नॉन होंगे, उनमें कोई Point इनफाइनाइट नहीं रहेगा। ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट Point है Electric Potential और पोटेंशियल डिफरेंस को समझने के लिए। तो कल हम पोटेंशियल डिफरेंस के बारे में ज्यादा डिस्कस करेंगे।
क्लियर? तो बिल्कुल आपको क्लियर हो जाएगा। कोई डाउट है तो ज़रूर पूछिएगा। हालांकि वीडियो थोड़ा सा लंबा ज़रूर हो गया है आज का, कल वाले वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं होगा। इसके अंदर बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है जो आपको प्लस टू क्लास में काम आएगी। क्लियर? इन्फॉर्मेशन को दिमाग में बैठा लीजिएगा। कोई डाउट हो तो ज़रूर पूछ लीजिएगा बिना हेजिटेशन के। 24 आवर्स आप व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं कि ये डाउट है, समझ में नहीं आया। लेकिन जो बातें आज मैंने आपको बताई हैं ये आप बिल्कुल अच्छे से दिमाग में डाल लीजिएगा कि Electric Potential क्या है। ठीक है, इसमें इनफाइनाइट होगा एक Point, बस इतना आपको ध्यान रखना है। दूसरा Point नॉन होगा। चलिए वीडियो देखिए, नोट्स बनाइए अपने, कोई डाउट है तो पूछिए। Thank you very much.